जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम शकील सर है और आप देख रहे हैं genius shiksha यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम बिल्कुल जीरो लेवल से यानी ABCD से english padhna, लिखना और बोलना सिखाऊंगा। यदि आप क्लास को लास्ट तक और पूरे ध्यान से देखेंगे तो आपको जो है ना english का बेसिक समझ में आ जाएगा कि english कैसे पढ़ना, लिखना या बोलना है। यानी आज के इस क्लास में हम, ये क्या है, english मास्टर क्लास वन है। ये english का मास्टर क्लास है। ऐसा क्लास आपको पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि इसी क्लास में english का जितना भी बेसिक है वो सारा का सारा, यानी english कैसे पढ़ा जाएगा, कैसे बोला जाएगा, कैसे लिखा जाएगा, सारा का सारा जो है ना इसी क्लास में आपको फॉर्मूला मिलने वाला है। क्योंकि जो english स्टार्ट होता है ना वो सारा का सारा इस क्लास में आपको मिलने वाला है। क्योंकि मुझे पता है कि आप काम कर रहे हो और आप जो है ना पढ़ाई छोड़ चुके हो। मैंने बोला था ना कि शुरू में कि आप बाहर की सुनोगे तो बिखर जाओगे। आप अभी तक बाहर की सुनते आए हो कि तुमसे नहीं होगा, तुम नहीं पढ़ पाओगे, या तुम्हारे माता-पिता हो या आपके पड़ोसी हो या कोई भी हो, हर काम करने जाओ तो लोग बोलता है कि तुमसे नहीं होगा। अगर दुनिया को सुनोगे तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। जब आप खुद को सुनोगे, यानी भीतर को सुनना चालू कर दोगे, अपने मन, दिल और दिमाग को सुनना चालू कर दोगे, उस दिन से आप निखर जाओगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अगर सच में दिल से english पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, कुछ भी, तो इस क्लास को लास्ट तक और पूरे ध्यान से देखिएगा। क्लास थोड़ा लंबा होगा, लेकिन ऐसा क्लास आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा। ये शकील सर का चैलेंज है। तो आइए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले इस क्लास को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। और क्लास को लास्ट तक देखिएगा। तो आइए यहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं english अल्फाबेट ए से जेड तक, जिसमें आपको हम पढ़ना और पहचान करना सिखाएंगे, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे small letters and capital letters, यानी छोटे और बड़े दोनों को जो है ना आपको हम पढ़ना और पहचान करना पहले सिखाएंगे। उसके बाद जो है ना स्टेप बाय स्टेप बहुत सारे चीज को जो है ना हम बताने वाले हैं इस क्लास में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला अक्षर होता है, पहले हम ऊपर ही देखिए यहाँ पे कैपिटल लेटर्स बड़े अक्षर, और इसके साथ जस्ट नीचे इसके छोटा रूप भी लिखा हूं, यानी स्मॉल लेटर। तो आपको क्या करना है, पढ़ने के साथ साथ आपको पहचान भी करना है, क्योंकि जब तक आपको पढ़ना नहीं आएगा तब तक या तो आप नहीं लिख पाओगे या नहीं पढ़, अ, बोल पाओगे। देखिए किसी भी चीज को चाहे लिखना हो या बोलना हो, सबसे पहले आपको पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये क्या है, ए है। ये क्या है, बड़ा ए है।
देख लीजिए बड़ा ए कैसे है, ठीक है ना। आपको लिखना भी हो तो इस तरह से लिखिएगा, बड़ा ए, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि छोटा ए, देखिए ये क्या है, छोटा ए है, छोटा ए क्या है, इस तरह से है, इस तरह से छोटा ए है, ठीक है। इसको साथ साथ आप पहचान करते चलिए, ठीक है। चलिए ये क्या है, बी, क्या है, बी, ये कैपिटल बी है यानी बड़ा बी है। और ये क्या है, देखिए छोटा बी किस तरह से रहेगा, बड़ा बी ये है और छोटा बी ये है। अब ध्यान से इसको देखते चलिए, सी देखिए बड़ा सी और ये क्या है, छोटा सी, स्मॉल सी। सी क्या रहेगा, सेम दोनों रहेगा, लेकिन ये क्या रहेगा, बड़ा रहेगा, ठीक है ना। ये क्या है, छोटा है। देखिए अगर बी को पहचानना है तो देखिए यहाँ पे चश्मा होता है ना, इस तरह का दो चश्मा होता है ना, तो मान लीजिए यहाँ पे एक आधा शीशा टूट गया है, किसी कारण हम टूट गया है, मान लीजिए टूट गया है, तो क्या हुआ कि इसका आधा हम निकालकर फेंक दिए तो क्या बन गया, बी। अब देखिए यहाँ पे गोल इस तरह से रहेगा, लेकिन इसका पूंछुआ खींचा रहेगा इसका, ठीक है ना, इसका पूंछुआ खींचा रहेगा, तो इसको आप क्या मानिएगा, ये छोटा ए जैसे यहां पे है, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान से देखते चलिए, ठीक है। हम आपको थोड़ा इसलिए समझा रहे हैं कि आप अच्छे तरीके से समझ जाइएगा, ठीक है ना। तो ये क्या है, बड़ा ए, और ये क्या है, छोटा ए, बड़ा बी छोटा बी, बड़ा सी छोटा सी, सेम रहेगा सी, लेकिन ये आकार में जो है ना छोटा रहेगा, ठीक है ना। बड़ा लिखना हो तो बड़ा लिखिएगा, छोटा लिखना हो तो छोटा लिखना। अब देखिए यहाँ पे डी क्या है, डी, देखिए यहाँ पे डी क्या रहेगा, इस तरह से रहेगा और यहाँ पे इस तरह से खींचा हुआ रहेगा, तो ये क्या है, बड़ा डी, ठीक है। अगर छोटा डी लिखना हो या उसको पहचान करना हो, पढ़ना हो, तो देखिए यहाँ पे क्या है, बी का उल्टा कर दीजिए आप। मान लीजिए यहाँ पे डंडा था, इस तरह से इसका पेट निकला हुआ है, मान लीजिए पेट निकला हुआ है, तो क्या हुआ, यहां पे ये बी हुआ, इस साइड में पेट निकला हुआ है। अगर यही इसका पेट अगर इस तरह से लिखा निकला हुआ है बाएं साइड में, बाएं साइड में नीचे, बाएं साइड में, तो इसको आप क्या पढ़िएगा, डी। क्या है ये, डी है, ये बड़ा डी है और ये क्या है, छोटा डी। देखिए दोनों में आगे हम कंफ्यूजन इसका दूर करेंगे, ठीक है। ये क्या है, ई, त्रिशूल देखे ना, त्रिशूल, त्रिशूल ध्यान रखिएगा, त्रिशूल, ठीक है ना। तो ये क्या है, बड़ा ई और छोटा ई क्या है, इसमें का क्या होगा कि सी इस तरह से रहेगा और इसका गोल यहां पे बीच में रहेगा। तो ये क्या है, छोटा ई है, क्या है, छोटा ई है, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान से देखिए, ये बड़ा ई है और ये छोटा ई है, क्या है, ये बड़ा ई और ये छोटा ई। अब देखते हैं हम एफ, ये क्या है, एफ।
एफ, ठीक है। तो ये एफ क्या है, एफ क्या है, देखिए यहां पे। अब देखिए त्रिशूल, तो नीचे का त्रिशूल नहीं रहेगा एक, ठीक है ना, इस तरह से रहेगा सेम, एक बड़ा रहेगा और एक छोटा रहेगा, बस इतना ही रहेगा। तो ये क्या होगा, एफ होगा। ये हुआ बड़ा एफ। अब छोटा एफ देखिए कैसे होगा, छोटा एफ सेम इस तरह से रहेगा, ठीक है ना, यहां पे रहेगा इस तरह से। तो ये क्या है, छोटा एफ। तो बड़ा एफ देख लीजिए और ये क्या है, छोटा एफ। ध्यान से देखते चलिए आप, ठीक है ना, जब तक आप इसको पहचानेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तब तक आप लिखना भी नहीं सीख पाइएगा, ठीक है ना। पहले पढ़ना, पहचान करना, उसके बाद आप लिखना सीखिएगा, ठीक है। तो चलिए यहां पे देखिए, तो एफ एफ हो गया हमारा काम। अब देखते हैं जी। तो जी देखिए ये क्या है, जी, जी देखिए यहां पे इस तरह से आपको मिलेगा बुक में, इस तरह से जी, ठीक है ना। तो ये क्या है, जी। और छोटा जी देखिए यहाँ पे, ये बड़ा जी और छोटा जी का देखिए यहाँ पे इस तरह से रहेगा और इसको जो है ना इस तरह से लिखा जाता है, बहुत तरीके से लिखा जाता है जी, ठीक है ना। ये क्या है, ये बड़ा जी और ये क्या है, छोटा जी है, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए ये क्या है, बड़ा एच और ये क्या है, छोटा एच। एच देखिए एक यहां पे डंडा रहेगा, एक यहां पे डंडा, बीच में खींच देंगे यहां पे, तो ये क्या हो गया, सीढ़ी देखिए ना, सीढ़ी उसी तरह से, तो क्या है, एच हो गया। क्या हो गया, एच हो गया, ठीक है। तो देखिए यहां पे अब बड़ा एच हो गया, अब छोटा एच देखिए तो क्या हुआ, एक डंडा खींच दिए और यहां पे सीढ़ी आधा नीचे कर दिए, इसका ऊपर से है ना, इसका बाहर तोड़ दिए आधा, क्या हो गया, बाहर टूट गया है, तो क्या बन गया, ये एच बन गया, ठीक है ना। तो ये आपका छोटा एच और ये क्या है, बड़ा एच है, ठीक है। यहां पे देखिए आई सिंगल इस तरह से लिखा रहता है, तो क्या होगा, ये बड़ा आई है। छोटा आई की पहचान क्या है, ये छोटा रहेगा इससे, लेकिन इसके ऊपर क्या रहेगा, एक बिंदी रहेगा, छोटा रहेगा और इसके ऊपर क्या रहेगा, एक बिंदी रहेगा, तो क्या होगा, छोटा आई, ठीक है ना। चलिए यहां पे देखिए जे, ये क्या है, जे, बड़ा जे इस तरह से रहेगा, ठीक है ना, क्या रहेगा, बड़ा जे है, ये क्या है, बड़ा जे है, ठीक है। अब छोटा जे देखिए सेम रहेगा, लेकिन इसके ऊपर क्या रहेगा, आई के जैसा एक बिंदी रहेगा, ठीक है ना। तो ये बड़ा जे और ये क्या है, छोटा जे है, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए ये क्या है, के। देखिए के का पहचान क्या है, एक डंडा रहेगा और ये ऊपर से आएगा और ये नीचे जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया बड़ा के, क्या हो गया, बड़ा के हो गया, ठीक है। अब देखिए छोटा के सेम इसी के जैसा रहेगा, लेकिन वो क्या होगा, आकार में छोटा रहेगा, ये, ये वाला छोटा रहेगा, ठीक है ना। ये बड़ा है और ये छोटा है, तो के, बड़ा के और छोटा के सेम लिखा जाता है, लेकिन छोटा के क्या होगा, वो आकार में छोटा होगा। देखिए ध्यान से पहचान करते जाइए, ठीक है ना। तो ये क्या है, एल है, बड़ा एल देखिए इस तरह से रहेगा, और छोटा एल क्या है, इस तरह से रहेगा। देखिए ये इसमें का आई और इसमें का एल सेम है, लेकिन अगर आई बड़ा अक्षर में लिखा रहता है इस तरह से अक्षर तो आई पढ़िएगा, और इस तरह से लिखा रहेगा छोटा में तो एल पढ़िएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एम, देखिए यहाँ पे एम त्रिशूल देखिए ना, त्रिशूल उसको खींच दिया गया, जैसे यहाँ पे देखिए ये आएगा इस तरह से आएगा और ये जाएगा इधर जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन गया, एम बन गया। ये बड़ा एम है और छोटा एम देखिए यहाँ पे क्या रहेगा, सेम एक डंडा आएगा इस तरह से और यहाँ पे इसको इस तरह से खींच देंगे, तो ये क्या हो गया, छोटा एम हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बड़ा एल, छोटा एल, बड़ा एम और ये क्या है, छोटा एम। देखिए सेम है लेकिन इसका थोड़ा फर्क है, ठीक है ना। तो इस तरह से इसको आप पहचानिएगा। चलिए आगे हम और भी जो है ना आपको हम पहचान करना और पढ़ना सिखाते हैं, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए एम के बाद क्या आता है, एन। तो ये क्या है, एन। देखिए यहां पे सेम ये नीचे आ गया यहां पे, तो क्या हो गया, बड़ा एन हो गया, ठीक है। अब छोटा एन देखिए सेम एच के जैसा, देखिए यहां पे एच किधर है, यहां पे, लेकिन इसका क्या है, पूंछ थोड़ा लंबा खींचा गया है, लेकिन यहां पे क्या रहेगा, छोटा रहेगा, ठीक है ना। तो ये क्या होगा, बड़ा एन और ये क्या है, छोटा एन। पहचान कर लीजिए आप, ये बड़ा एन और ये क्या है, छोटा एन। देखिए आप ओ, देखिए ओ जीरो के जैसा रहेगा ओ, ये बड़ा ओ है, क्या है, ये बड़ा ओ है, और इसका छोटा ओ देखिए, छोटा रूप देखिए इसका सेम इसी के जैसा रहेगा, लेकिन आकार में क्या होगा, छोटा होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए पी, बड़ा पी यानी कैपिटल पी, और इसका छोटा अक्षर इसका क्या होगा, सेम रहेगा, लेकिन आकार में क्या होगा, छोटा होगा। ये बड़ा पी है और ये क्या है, छोटा पी है। इसको आप ध्यान से देखिएगा। चलिए अब देखिए यहां पे क्यू, ये क्या है, क्यू है, क्या है, क्यू, क्या है, क्यू, ठीक है। तो ये क्यू हुआ और छोटा क्यू देखिए सेम पी के जैसा रहेगा, लेकिन इसका क्या होगा, अब इसका जो ऊपर से पेट रहेगा, पेट ऊपर से मूड़ी, ये बाएं तरफ के रहेगा, और पी का क्या रहेगा, ऊपर से रहेगा और दाएं की तरफ इस तरह गोल निकला हुआ रहेगा, तो क्या होगा, पी होगा। और क्यू देखिए इसका बाएं तरफ रहेगा ऊपर मुंडी इसका, ठीक है ना। तो ये छोटा क्यू और ये बड़ा क्यू, देखिए बड़ा क्यू इस तरह गोल लाइए और यहाँ पे खींच दीजिए, ये बड़ा क्यू हो गया, और छोटा क्यू इस तरह लाइए और इस तरह से। पी देखिए बड़ा इस तरह कर दिए, बड़ा हो गया, छोटा थोड़ा छोटा कर दिए, बस हो गया, ठीक है ना, सेम। अब देखिए यहाँ पे आर, तो आर देखिए बड़ा आर इस तरह से है, तो बड़ा आर देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लाएंगे पी बना दिए, क्या बन गया, पी बन गया ना। अब इसको क्या किए, यहां से खींच दिए, ये आर बन गया, ठीक है। अब छोटा आर देखिए ये है, छोटा आर ये है, ठीक है। छोटा आर जो है ना इस तरह से भी लिखा जाता है, ठीक है ना, बहुत सारे तरीके लिखा जाता है, तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, बड़ा आर और ये क्या है, छोटा आर। अब देखिए यहाँ पे एस, आर के बाद क्या आता है, एस, तो बड़ा एस और छोटा एस ये दोनों सेम रहेगा, लेकिन आकार में छोटा बड़ा रहेगा। बड़ा है तो बड़ा रहेगा और छोटा रहेगा तो छोटा रहेगा। देखिए यहाँ पे एस इस तरह से लिखिएगा आप, ठीक है ना, और छोटा एस इस तरह से, ठीक है। चलिए अब देखते हैं एस के बाद क्या आता है, टी, तो बड़ा टी देखिए इस तरह से रहेगा और छोटा टी क्या होगा, इस तरह से आएगा और यहां पे खींच दिया जाएगा, ठीक है ना, ये छोटा ही रहेगा थोड़ा, ठीक है। तो क्या होगा, छोटा टी और ये बड़ा टी। अब देखते हैं यू, तो यू क्या है, यू इस तरह से रहेगा, बीच गोल आएगा यू, ठीक है ना। जैसे यहां पे टीका लगाते हैं ना, यहाँ पे यू गोल यहां पे जाता है, तो सेम इसी तरह से यहां पे हम, अ, यू और छोटा यू जो है ना सेम इस तरह से आएगा और इस तरह से एन। देखिए यहाँ पे एन का उल्टा यू, एन का छोटा एन का उल्टा यहाँ पे देखिए यू, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे वी, देखिए वी इस तरह से एक यहाँ पे आएगा और सीधा यहाँ पे कोण बनाते हुए यहाँ पे जाएगा इस तरह से ऊपर, तो ये क्या बन गया, वी। ये बड़ा वी है, देखिए यू गोल रहेगा, वी सीधा आएगा और यहाँ पे जाएगा कोण बनाते हुए, ठीक है। छोटा वी भी सेम रहता है, लेकिन अक्षर में क्या रहेगा, आकार में उसका छोटा रहेगा, ठीक है। पूरे ध्यान से देखते चलिए आप, ठीक है। अब देखिए डब्ल्यू, बड़ा डब्ल्यू, एम का उल्टा, एम का उल्टा बड़ा डब्ल्यू, ठीक है ना, इस तरह से रहेगा, एम का उल्टा बड़ा डब्ल्यू और छोटा क्या होगा, इसी आकार का छोटा रहेगा, ठीक है, इस तरह से सेम, बड़ा और छोटा दोनों सेम रहेगा, लेकिन जब छोटा लिखना हो तो छोटा आकार में लिखिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे एक्स, तो एक्स जो है ना इस तरह से रहेगा, गुणा का चिन्ह, गुणा का चिन्ह देखते हैं ना, गुणा का चिन्ह, इसे कोयची ले लीजिए, कोयची इस तरह से, ठीक है ना। तो ये क्या है, क्या गुणा का चिन्ह है और ये एक्स है, ठीक है ना। और छोटा एक्स क्या होगा, इसका छोटा रूप होगा, ठीक है ना, ये आकार में छोटा रहेगा। अब देखिए वाई, तो वाई सेम और वाई इस तरह से भी लिखा जाता है या आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये बड़ा वाई और ये छोटा वाई, ठीक है ना। अब देखते हैं जेड, तो जेड देखिए यहाँ पे बड़ा जेड, ठीक है ना, ये बड़ा जेड और छोटा जेड सेम है, लेकिन आकार में क्या है, छोटा है। तो इस तरह से आप ए से जेड तक इंग्लिश का छोटा अक्षर और बड़ा अक्षर जो है ना आप पढ़िएगा और उसको पहचान कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए एक बार हम इसको जो है ना डायरेक्ट आपको पढ़ना सिखा देते हैं। आप जो है ना इसको बार बार ए से जेड तक बड़े और छोटे अक्षरों को आप पढ़िए, पहचान कीजिए। जब आप पूरा पढ़ लीजिएगा उसके बाद जो है ना आप पहचान कीजिएगा। पहले आपको याद कर लेना है, अगर याद है तो उसको पहचान कर लीजिए, अगर याद नहीं है तो पहले आप पढ़ पढ़ के ए से जेड तक याद कर लीजिए। जब याद हो जाएगा ना तो इस तरह से आप अपने कॉपी में लिख लीजिए। जो भी यहाँ पे बोर्ड पे आपको बताया जाएगा उसको पढ़ने के साथ साथ आप अपने कॉपी में लिखते जाइएगा, ठीक है ना। तो ए से जेड तक आपको बड़ा और नीचे छोटा इस तरह से लिखना है। जिस तरह से हम बोर्ड पे लिखे हैं ना, इसी तरह से आपको अपने कॉपी में लिख लेना है। और ए से जेड तक बार बार, चाहे दस बार हो, पंद्रह बार हो, चाहे बीस बार हो, आपको बार बार रिपीट करना है और देखना है कि ए किस तरह से लिखा है, छोटा ए किस तरह से लिखा है, बड़ा बी किस तरह से लिखा है, छोटा बी किस तरह से लिखा है, ठीक है ना। तो जब आप इसको अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद जो है ना आपको क्या करना है, अपने आप को टेस्ट करना है। यानी अब आपका क्या काम है कि बड़ा अक्षर ए से जेड तक और छोटा अक्षर ए से जेड तक कहीं से कहीं, यानी क्रम बदल दीजिए। ये तो लगातार सीरियल बाई है। अब क्या करना है कि क्रम बदल जाएगा, कहीं से कहीं कुछ लिखा दिया गया, यहाँ पे कुछ लिख दिया गया। अब इसको कैसे पढ़ोगे, ठीक है ना। अगर आप इसको पहचान करना सीख जाएंगे तो आप इंग्लिश का फर्स्ट पड़ाव कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि इंग्लिश पढ़ना आपको तभी आएगा जब आप इसको अच्छे तरीके से पहचान करना, पढ़ना, लिखना सीख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको जो है ना, यानी आप जो है ना इसको बार बार पढ़ने के बाद आप चाहते हैं कि आप अपने खुद का टेस्ट लेने के लिए, तो आप इसको कैसे टेस्ट लोगे। तो चलिए हम जो है ना इसका क्रम बदल कर इधर से उधर लिखते हैं और आपको क्या करना है, उसको पढ़ना है। हमारे बोलने से पहले आपको पढ़ना है और देखना है कि आपको कितना गलती हो रहा है और आप कितना सही कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम अंग्रेजी के बड़े और छोटे अक्षरों की हम पहचान करते हैं। देखिए यहाँ पे ये ऊपर जो है ना कैपिटल लेटर है और नीचे क्या है, स्मॉल लेटर, यानी ऊपर बड़ा अक्षर लिखा गया है, नीचे छोटा अक्षर। देखिए दोनों का क्रम बदल दिया गया है, इधर से उधर कहीं पे भी लिखा गया है। अब क्या करना है, ये आप तभी आप पहचान पाइएगा जब आप ए से जेड तक बड़े और छोटे दोनों अक्षरों को आप पहचान कीजिएगा बार बार पढ़ने के बाद। उसके बाद जो है ना आप खुद को टेस्ट कीजिएगा। अगर आप पूरा पढ़ देंगे सही सही तो मान लीजिए आपको पहचान हो गया है। अगर पढ़िएगा, कुछ पढ़ दीजिएगा, थोड़ा बहुत आपका गलत होगा, जो गलत होगा उसको आप गोल घेरा लगा लीजिएगा और उसको अच्छे तरीके से पहचान कर लीजिएगा। फिर उसके बाद पढ़िएगा, देखिएगा कि आपका पूरा सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। जब तक आपको पूरा सही नहीं होगा तब तक आपको पहचान करते रहना है। तो आइए अब आपका हम टेस्ट लेते हैं जो आपने पहचान किया होगा। देखिए तो हमारे बोलने से पहले आपको बोलना है, उसके बाद हम बोलेंगे। तो बताइए ये क्या है, इसको क्या पढ़ा जाएगा, बताइए ये क्या लिखा है, ये क्या है, बी। क्या है? बी। अब बताइए ये क्या लिखा है? देखिए ये बड़ा अक्षर वाला है, ठीक है ना, कैपिटल लेटर। ये क्या है? एफ है। ये क्या लिखा हुआ है? जी। हमारे बोलने से पहले आप बोल लीजिए, जब हम बोलते हैं ना उसके बाद मिला लीजिएगा, ठीक है। ये क्या है? एम। ये क्या लिखा हुआ है? ओ। ये क्या लिखा है? आर। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? टी। क्या लिखा हुआ है? टी। ये क्या है? एक्स। क्या है? एक्स। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? सी। क्या लिखा हुआ है? सी लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब ये बताइए क्या है? एच। क्या है? एच। देखिए यहां पे ये क्या लिखा हुआ है? पी। क्या लिखा हुआ है? पी लिखा हुआ है। चलिए आगे यहां पे देखिए ये क्या है? के। ये क्या लिखा हुआ है? डी, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए ये क्या लिखा हुआ है? बड़ा अक्षर में है तो क्या है? आई। क्या है? आई। ये क्या लिखा हुआ है? वी। वी क्या लिखा है? वी। देखिए वी, वी होता है, ठीक है ना, वी नहीं होता है, वी, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है? वी। ये क्या लिखा है? ई। क्या लिखा हुआ है? ई। देखिए अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है जेड। क्या लिखा हुआ है? जेड। ये क्या लिखा है? जे। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? एल। क्या लिखा हुआ है? एल। देखिए ये क्या लिखा हुआ है? डब्ल्यू। क्या लिखा हुआ है? डब्ल्यू। क्या लिखा है? डब्ल्यू। देखिए अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? क्यू। क्या लिखा हुआ है? क्यू। क्या लिखा है? क्यू। अब बताइए ये क्या लिखा है? यू। क्या लिखा हुआ है? यू। ये क्या है? वाई। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? एन। क्या है? एन। बताइए ये, ये क्या है? अगला इससे बताइए ये क्या है? पहला अक्षर ए। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? एस। तो इस तरह से आप बड़े अक्षर ए से जेड तक जो इधर से उधर कहीं भी उसका क्रम बदल दिया गया है, अगर आपने सही पूरा पढ़ दिया है तो मान लीजिए आपको बड़े अक्षर पहचान हो गया है। मान लीजिए आपका एक या दो तीन चार गलत हुआ है तो उसको आप गोल घेरा लगा लीजिए, कौन कौन सा आपका गलत हुआ है, या आप कहीं अलग लिख लीजिए कॉपी में, उसको जो है ना आप बार बार पहचान कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं स्मॉल लेटर यानी इंग्लिश के छोटे अक्षर की पहचान। तो चलिए इसको भी आप पहचान कर लिए हैं। तो देखिए इसको, ये क्या है? ये क्या है बताइए? एक्स। ये क्या है? एफ। क्या है? एफ है। क्या है? एफ। देखिए ये क्या है?
एम। क्या है? एम है। क्या है? एम। ठीक है, चलिए ये बताइए क्या है? ए है। क्या है? ए। क्या है? ए, ए। ठीक है, ये क्या है? डब्ल्यू। क्या है? डब्ल्यू। क्या है? डब्ल्यू। ठीक है, देखिए यहां पे ओ क्या है? ओ। ये क्या लिखा हुआ है? एस। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? डी। ये क्या लिखा हुआ है? के। ये क्या लिखा हुआ है? आर। अब बताइए ये क्या है? सी। ये क्या लिखा हुआ है? वी। क्या है? वी। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? टी। ये क्या लिखा हुआ है? जी। ये क्या लिखा हुआ है? बी। क्या लिखा हुआ है? बी। ये क्या है? एन। ये क्या है? एच। ये क्या है? जेड। ये क्या लिखा हुआ है? एल। ठीक है, ये क्या है? यू। ये क्या है? आई। ये क्या लिखा हुआ है? पी। ये क्या लिखा हुआ है? ई। ये क्या है? क्यू। ये क्या लिखा हुआ है? जे। ये क्या लिखा हुआ है? वाई। तो इस तरह से आप छोटे अक्षरों की पहचान कीजिएगा। अगर आपने छोटे अक्षरों को यहां से लेकर यहां तक पूरा सही पढ़ दिए हैं तो आपका जो है ना पहचान हो गया है। अगर आपने गलती किया है तो जिस तरह से इसको बताए थे कि आप गोल घेरा लगा लीजिए या अलग लिख लीजिए और इसको पहचान कर लीजिए, ये आपका ज़्यादा गलती हो रहा है तो आप जो है ना फिर से ए से लेकर जेड तक जो हम शुरू में बताए थे इंग्लिश का छोटे अक्षर और बड़ा अक्षर, तो दोनों को पहचान कर लीजिए, उसके बाद फिर आप यहाँ पे मिलाइएगा। ठीक है, तो अब आपने जो है ना पहचान करना सीख लिया। अब हम चलते हैं कि मान लीजिए ये जो है ना इंग्लिश में लिखा हुआ रहेगा किसी भी वर्ड्स में, ठीक है ना, जैसे, अ, तो इसको आप कैसे पढ़ोगे। इंग्लिश में अगर लिखा हुआ रहेगा, कोई भी वर्ड्स लिखा रहेगा तो इसका उच्चारण उसमें आप कैसे कीजिएगा। ये तो हो गया इसका वर्ण का बी, जैसे ए बी सी इस तरह से पढ़ते हैं, लेकिन उसका एक्चुअल सही मायने में क्या उच्चारण है इंग्लिश पढ़ने लिखने या बोलने में, उसी को जो है ना इसके बाद हम आपको सिखाएंगे। उसके बाद जो है ना और भी बहुत सारे चीज़ आपको हम बताने वाले हैं इसी एक क्लास में, तो आप जो है ना लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि क्लास लंबा होगा लेकिन बहुत ही ज़्यादा जानकारी भरा होगा। ठीक है, तो चलिए आगे हम देखते हैं, अ, इंग्लिश ए से जेड तक उसका उच्चारण, ठीक है। तो आइए अब हम अंग्रेजी वर्णों का उच्चारण सिखाते हैं, यानी इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन। यदि आप इसको सही तरीके से उच्चारण करना सीख जाते हैं तो आपको जो है ना सही सही इंग्लिश पढ़ने, लिखने और बोलने में काफी मदद होगा। क्योंकि अगर इसको नहीं सीखते हैं तो आप जो है ना इंग्लिश को सूद सूद नहीं पढ़िएगा, ना बोल पाइएगा, ना ही लिख पाइएगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए, अब देखते हैं यहां पे एक तरफ अंग्रेजी वर्ण है और इसका जो है ना वर्ड में इसका उच्चारण आवाज क्या निकलेगा यहां पे बताया गया है। जो आने वाला जो हमारा क्लास होगा ना उच्चारण नियम, उसमें जरा बिल्कुल क्लियर कर देंगे, लेकिन इसको आपको याद रखना होगा। देखिए यहां पे ए, ये क्या है, अंग्रेजी वर्ण है, इसका आवाज क्या निकलता है, आ ए आई, कहीं कहीं पे इसका अ भी आवाज निकलता है। जैसे यहां पे देखिए एक हम शब्द बनाते हैं इसे सी ए आर, इसको क्या पढ़ेंगे, कार। देखिए अ, अ का क्या साउंड निकला, आ निकला है। ये कैसे निकला है आपको जो है ना आगे आने वाला क्लास जो है ना उसमें पूरा क्लियर हम कर देंगे। फिलहाल जो हमको बेसिक चीज है इस पे ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो इसका साउंड क्या होगा, आ ए ऐ या अ भी होगा। तो इसका जब हम उच्चारण नियम बताएंगे ना तो पूरा बताएंगे, और भी बहुत सारा होता है, ठीक है। तो बी, तो बी का उच्चारण क्या होता है, सही आवाज क्या निकलता है, ब। अगर किसी भी वर्ड में लिखा रहेगा, जैसे यहां पे देखिए बी डबल ओ के, इसको क्या पढ़ेंगे, बुक। क्या इसको बिक नहीं पढ़ेंगे, बुक। तो बी है, इस बी का साउंड क्या निकला है, ब, ठीक है ना। तो ये हो गया बुक। इसी तरह से यहां पे देखिए सी, सी का कितना उच्चारण है, दो उच्चारण यहां पे आपको दिख रहा होगा, क और स। देखिए यहां पे क और स, इसका उच्चारण कहीं पे क तो कहीं पे स होता है। ये क्यों होता है आगे आपको हम उच्चारण नियम जब क्लास शुरू होगा ना उसमें आपको हम कंप्लीटली बताएंगे, ठीक है ना। देखिए डी, डी का क्या होता है, ड। ई, ई का उच्चारण क्या होता है, ई और ए। इसका और भी सारा बहुत सारे, अ, उच्चारण है जिसको हम आगे आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल अभी जो यहां पे इसका जो साउंड निकलेगा बस इसी पे ध्यान रखना है। एफ, एफ इसका उच्चारण क्या होगा, आवाज जो निकलेगा फ निकलेगा, क्या निकलेगा, फ। जी, जी का क्या होगा, ग और ज। देखिए इसका भी दो है, ये क्यों होगा, इसका उच्चारण कहीं पे ग तो कहीं पे ज, ये आगे क्लियर होगा, ठीक है। तो फिलहाल जी का कितना उच्च आवाज निकलेगा इसका, ग और ज, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए एच, तो एच का जो आवाज निकलेगा अगर इंग्लिश में लिखा रहता है जैसे एच ई एन, इसको क्या पढ़ेंगे? हेन। एच का क्या निकला? हाँ निकला ना आवाज। तो इसी तरह से आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एच का आवाज क्या निकलेगा? हाँ, यानी इसका साउंड जो होगा वो क्या निकलेगा? हाँ हाँ। अगर हम एच ना पढ़ करके अगर इसको हम हाँ पढ़ते हैं तो ये हमारा गलत नहीं होगा, ये सही होगा, ठीक है ना। इस पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है ना। अगर हम इसको पढ़ें अ ब, देखिए अ ब क या स ड ई, चाहे ए हम पढ़े तभी ये गलत नहीं होगा, ठीक है ना। एफ हम ना पढ़ के फ पढ़ते, जी का हम जी ना पढ़ के ग या ज पढ़ते तो ये गलत नहीं होगा, ये सही होगा, ठीक है ना। चलिए फिलहाल हम जो पढ़ते हैं ए बी सी डी वो तो याद करने के हो, लेकिन जो हमारा उच्चारण है वो यहां पे देखिए, तो आई, आई का उच्चारण क्या है? ई या आई, ठीक। जे, जे का उच्चारण क्या है? ज। के, के का उच्चारण आवाज क्या होगा? क। एल, एल का आवाज क्या निकलेगा? ल। एम, एम का क्या निकलेगा? म। एम नहीं लिखिएगा, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए यहां पे एम ए एन, तो क्या होगा? इस म का एम उच्चारण नहीं होगा, म उच्चारण होगा, तो मैन पढ़ेंगे इसको, ठीक है। चलिए आगे हम क्लियर करेंगे, फिलहाल यहां पे ध्यान दीजिए। एन, एन का क्या होगा? न। ओ, ओ का क्या होगा? ओ। पी, पी का आवाज क्या निकलेगा? प। क्यू, क्यू का क्या होगा? क। आर, आर का क्या होगा? र। एस, एस का क्या निकलेगा? स। टी, टी का आवाज क्या निकलेगा? ट। यू, यू का क्या होगा? अ या उ। वी, वी का क्या निकलेगा आवाज? व। अब देखिए यहां पे वी, आ, यहां पे एक डब्ल्यू छूटा है, ठीक है ना। तो डब्ल्यू का हम देखते हैं सबसे पहले, ठीक है। यहां पे देखिए आप डब्ल्यू, डब्ल्यू का क्या होता है? व होता है, ठीक है ना। तब यहां पे एक्स, तो एक्स का क्या निकलेगा? एक्स, एक्स ही निकलेगा, ठीक है। एक्स का एक्स, डब्ल्यू का व। देखिए यहां पे वाई, वाई का क्या निकलेगा आवाज? अ, य या आई, ठीक है। देखिए यहां पे जेड, तो जेड का क्या निकलेगा आवाज? ज। तो इस तरह से जो है आप इसका जो है ना अंग्रेजी वर्णों का उच्चारण ए से जेड तक आप अपने कॉपी में इसको लिख लीजिए और इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बिना आप सही सही ना तो इंग्लिश पढ़ पाइएगा, ना लिख पाइएगा या ना ही बोल पाइएगा, ठीक है ना। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? आ का उच्चारण क्या क्या है? आ, ए, आई, ये सारे वर्ड्स में आपको हम जब नियम इसका बताएंगे ना एक एक अक्षर का, तो आपको पूरा क्लियर हम कर देंगे। फिलहाल इसको आप याद कर लीजिएगा। तो चलिए आगे हम अब जो है ना आपको ये तो ये हो गया English, ठीक है ना। तो अब हम आपको हिंदी का जो स्वर है उसको हम English में कैसे लिखा जाएगा उसका हम रूप देखते हैं और उसका व्यंजन का भी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो चलिए अब हम हिंदी का जो वर्णमाला है अ से अह तक और क से ज्ञ तक, उसको जो है ना अंग्रेजी में उसका रूप क्या होगा यहां पे देखिए। देखिए आपको जो है ना English पढ़ना लिखना किताब दोनों सारी चीज, हर चीज, चाहे आप English में नाम लिखना सीखना चाहते हो या बोलना चाहते हो या पढ़ना चाहते हो या English का बुक पढ़ना चाहते हो, कुछ भी चाहते हो, सारा का सारा आपको हम इस क्लास में दे दिए हैं। और इसके बाद जो है ना हमारा क्लास एंड होगा, सारा का सारा मिल गया आपको, ठीक है। तो आइए अब हम देखते हैं हिंदी स्वरों का अंग्रेजी रूप अ से अह तक। इसका हम अंग्रेजी भी लिखे हैं नीचे, देखिए इसको कैसे आप पढ़ोगे, सारा का सारा याद कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा। अगर आप इस क्लास को अच्छे तरीके से पढ़कर याद कर लेते हैं तो जो आपका फ्रेंड है अगर आपसे मिलता है और उससे आप बताते हैं या आप उससे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं और उसको नहीं आता है और आप बता देंगे, तो आपका, मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपका दोस्त जो है ना सरप्राइज हो जाएगा, अरे यार मेरा दोस्त पहले कुछ भी नहीं पढ़ा था, बिल्कुल जीरो था, आज ये कैसे पढ़ लिया। मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपको जरूर ऐसा आपका फ्रेंड जरूर कहेगा या कहता होगा। चलिए यहां पे देखिए, सबसे पहले अ, तो अ का English क्या आता है? ए, ए से अ, आ, डबल ए, डबल ए से क्या होता है? आ, ई छोटी ई, आई, आई से छोटी ई, ई, डबल ई, डबल ई से बड़ी ई, उ छोटी उ, यू से छोटी उ, उ बड़ी उ, तो डबल ओ, डबल ओ से बड़ी उ, री, आर आई से री, ए, ई से ए, आई, ए आई से ऐ, ओ, ओ से ओ, औ, ए यू से औ, अन, ए एन से अन, और इसे कहीं कहीं पे जो है ना आपको अम भी पढ़ना पड़ेगा, तो इसके लिए ए एम होगा, अम, आहा, तो ए एच से आहा। तो इस तरह से जो है आप अ से अहा तक जो हिंदी का स्वर है आप इसको लिख लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिएगा। जब याद हो जाएगा ना तो इसको लिखना भी आप सीख जाइएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हिंदी व्यंजनों का अंग्रेजी रूप यानी क से ज्ञ तक। तो देखिए यहाँ पे क, तो क का इंग्लिश देखिए के ए। अब देखिए यहां पे के ए क्यों आया, ए कहां से आया, आप कंफ्यूज हो जाइएगा। आप बचपन में पढ़े होंगे स्कूल में कि के से क, लेकिन यहां पे तो आपको ए मिल रहा है, अब ए कहां से आ गया, कोई डरने की बात नहीं है। आपने हिंदी पढ़ा होगा तो वहां पे इसका उच्चारण देखिए क, तो क जो है ना दो अक्षरों से मिलकर बना होता है, आधा क और यहां पे अ का साउंड मिलता है, दोनों का जब मेल होता है तब इसका उच्चारण होता है क। देखिए क, अगर हम इसमें से अ का साउंड निकाल देंगे, आवाज निकाल देंगे तो बच जाएगा आधा क, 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 ख, ख। इसी तरह से जो है ना क से ज्ञ तक पूरा में जो है ना अक्षर में अ का साउंड लगा रहता है, इसीलिए जो है ना इसके साथ हम ए लगाते हैं। देखिए यहां पे तो क, तो क के लिए क्या लिखे, के ए से क। अब समझ में आ गया ना, कंफ्यूजन नहीं ना है कि ए कहां से आ गया, क्योंकि क में यानी हिंदी का जो व्यंजन होता है ना वो सभी अक्षर में जो है ना अ का साउंड लगा रहता है, ठीक है ना। तो देखिए यहां पे तो के ए से क, ख, तो ख का क्या होगा, के एच ए से ख, ग, तो जी ए से ग, घ, तो घ का इंग्लिश क्या होगा, जी एच ए से घ, अंग, एन जी ए से अंग, च, सी एच ए से च, छ, सी डबल एच ए से छ, ज, जे ए से ज, झ, जे एच ए से झ, इय, इय देखिए इस तरह से रहता है इय, तो वाई एन ए से इय, ट, टी ए से ट, ठ, टी एच ए से ठ, ड, डी ए से ड, ढ, डी एच ए से ढ, अ, एन ए से अ। देखिए यहां पे त, टी ए से त, थ, टी एच ए से थ, द, डी ए से द, ध, डी एच ए से ध, न, एन ए से न, प, पी ए से प। देखिए यहां पे त, थ, द, ध, न और ट, ठ, ड, ढ, अ, इसका जो है ना सेम इंग्लिश है, सेम।
सेम। मेरे पास मैसेज आया था कि सर ये इसमें कंफ्यूजन हो रही है। यार कंफ्यूजन किस बात की है? यहां पे त रहेगा तो English टी ए लिखिएगा, अगर यहां पे ट रहता है तो भी टी ए। आपको हिंदी को देखना है क्या लिखा है, बस आप इसको याद कर लीजिएगा। जो भी अक्षर आएगा उसका English लिखने को आता है। अगर ध आता है इस तरह से लिखा हुआ है तो डी एच ए, अगर इस तरह से ढ लिखने को आता है तो डी एच ए, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए, तो प, प का English क्या होगा? पी ए, फ तो पी एच ए या एफ ए से फ होता है, ब बी ए से ब, भ बी एच ए से भ, म एम ए से म, य वाई ए से य, र आर आर ए से र, ल एल ए से ल, व वी ए या डब्ल्यू ए से व, तालव्य श जिसका श उच्चारण होता है, एस एच ए से श। यहां पे देखिए मूर्धन्य श जिसका श उच्चारण करते हैं तालव्य श के जैसा, तो एस एच ए से श, दंत स जिसका स उच्चारण होता है तो इसका क्या होता है? एस ए से स, ह एच ए से ह, छ के एस एच ए से छ, त्र टी आर ए से त्र, ज्ञ जी वाई ए से ज्ञ। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप हिंदी का जो वर्णमाला है आप English में इसको सीखिएगा। देखिए अगर आप इसको सीख जाते हैं तो आप जो है ना English में नाम लिखना या किसी भी जगह का नाम English में लिखा हुआ है तो उसको जो है ना आप आसानी से पढ़ देंगे। तो देखिए आज के इस क्लास में आपको English का बुक पढ़ने से लेकर लिखने बोलने तक और साथ में आपको English में नाम लिखने पढ़ने बोलने और साथ में किसी भी जगह का नाम हो उसको पढ़ने, या आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेजते हैं या पढ़ते हैं, सारा का सारा जो है ना आज के इस क्लास में आपको जो है ना हम कंप्लीट सिखा दिए हैं। अब आपका क्या काम है, जो भी हम इस क्लास में आपको बताए हैं उसको जो है ना आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा। लिखने के बाद सभी को अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। देखिए थोड़ा कठिन है लेकिन संभव है, असंभव कुछ भी नहीं है। अगर आप ठान लेते हैं तो दुनिया में कुछ भी असंभव है नहीं है, नथिंग इज इम्पॉसिबल, यानी इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है यदि इंसान ठान ले तो। आप इसको अच्छे तरीके से याद कीजिए, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, जितना दिन भी लगे आप इसको लगाइए। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस English मास्टर की क्लास में बस इतना ही। आप जो है ना इस क्लास को अच्छे तरीके से कॉपी में लिखकर याद कर लीजिएगा, बार-बार मैं कह रहा हूं। और आप जो है ना अभी हमें जो कमेंट बॉक्स दिख रहा है ना उसमें आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज का क्लास आपको कैसा लगा है और इसके बाद जो हमारा क्लास आएगा उसमें क्या-क्या चीज चेंजिंग होना चाहिए ये आप जरूर बताइएगा। और इस क्लास को जो है ना अपने सभी फ्रेंड्स को व्हाट्सएप और फेसबुक पे आग की तरह शेयर कर दीजिए, यानी फैला दीजिए पूरे इंडिया में, विदेश में, जहां पे भी आप है वहां पे शेयर कर दीजिए, ताकि जो भी लोग नहीं पढ़े या किसी भी कारण पढ़ाई छोड़ चुके हैं वो जो है ना इस क्लास के माध्यम से पढ़ना सीखते रहे। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक।